जैमातादी दोस्तों आज मैं आपके साथ शेर कर रहा हूँ टॉप थ्री अंडर वैल्यूट निफ्टी स्टॉक्स सारी डिटेल्स मैं आपके साथ शेर करूँ उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अपर तक नहीं किया हूँ और अब मैं आपके साथ शुरू कर रहा हूँ एक एक करके शेर करना टॉप थ्री अंडर वैल्यूट निफ्टी स्टॉक्स तो जो पहला अंडर वैल्यूट निफ्टी स्टॉक्स है उसका नाम है कोटेक महिंद्रा बैंक प्राइज आप स्क्रीन पे देख पा र रा प्राइवेट सेक्टर का बैंक है ये और रिटेल कस्टमर को परसनल फानाइंस इंवेस्टमेंट बेंकिंग लाइफ इंशोरंस वैल्थ मनेजमेंट के शेत्र में products और financial services देता है ये bank के financials पर एक नजर डालें तो June 2024 ते माई में bank का NIM 5.02 परसंट रह जो एक साल पहले 5.57 परसंट था bank ने अपने loan book के 1.5 परसंट से नीचे net NPA को बनाय रखा हुआ है पिछले एक दशक में bank के loan book में 25 परसंट से अधिक के Cajr से व्रिदी हुई है डिजिटल सेग्मेंट में 40 परसंट प्रतिवर्ष की प्रवाफशारी व्रिदी देखी गई है और bank के challenges जाने की चनोती है और आगे का रास्ता देखें तो 2024 में कोटेक मेंद्रा बैंक के शेर में 11 परसंट की गिरावट देखने को मिली गया है आरवे द्वारा ऑनलाइंग चैनल के माद्यम से गराकों को जोडने और credit card जारी करने पर नए प्रतिबंद लगाने के बाद चौक में गिरावट देखने को मिली थी management का कहना है इससे गराक व्रिदी की गती प्रवावित होने की उमीद है हाला कि bank इस ततिय से अफगत है और सिर्फ वेपार व्रिदी सुनुशित करने के लिए मौझूदा गराकों के साथ अपने संबंदों को गहरा करने की योजना बना रहा है कोटेक महिंदरा बैंक अपने IT सिस्टम को मजबूत करने के लिए नए तकनीकों को अपनाने के उपाए किये हैं और जल्द से जल्द आरवे के साथ काम करना जारी रखेगा Valuations देखें तो कोटेक महिंदरा बैंक के स्टॉक का पी उनुपाद 19.2 है और Price by Book 2.7 का है सालांच में देखें तो कोटेक महिंदरा बैंक एक मजबूत बैंक है जो कुछ चनोतियों का सामना कर रहा है हाला कि बैंक के पास इन चनोतियों से पार पाने और विकास दारी रखने के लिए ठोस योजना है टेकनिकल चार्ट आपके सामने है कोटेक महिंदरा बैंक ब्रॉडर मार्किट को अंडर परफॉर्म कर रहा है बड़ पॉजिटीव चीज क्या है कि नीचे में 1740-1750 चार्ट पर एक मजबूत सपोर्ट है मुझे लगता नहीं है इस तरों के नीचे जाएगा जाएगा तो नॉर्मल सरकम्स्टांसिस में सस्टेन नहीं करेगा कोई डिप आती है इस तरों के आसपस आता है तो खरीदना चाहिए और मेरे टार्गेट्स हैं राकेशबंसल.com पर जाएं, मेंटर्शिप सर्विसस जिसमें हम लॉंग टर्म, मीडियम टर्म और शॉर्ट तर्म डिलिवरी पिक्स देते हैं, ऑप्शन सेग्मेंट, स्टॉक और इंडेक्स ऑप्शन की ट्रेडिंग पिक्स दी जाती है, फ्यूचर सेग्मेंट, जहां प ट्रेडिंग की पिक्स देते हैं, अधिक जानकारी के लिए 999-6161-879 पे WhatsApp के माध्यम से संपख करें, अब मैं आपके साथ शेर कर रहा हूं, सेकंड अंडर वेल्यूट निफ्टी स्टॉक कंपनी का नाम है, हिंडेल को, प्राइज आप स्क्रीन पे देख पारें, हिंडेल कंपनी है, हंडेल को, दुनिया में सबसे बड़ी Almonium Rolling и Recycling Company है, साथ में ही एक Public Upper Company भी है ये एशिया के टॉप Primary Almonium उत्पादकों में से एक है, ये Building और construction, Automobile, Packaging, Electrical, Consumer Durable, Refractories और seramic जैसे कई उद्योगों को सेवा परदान करती है financials पर एक नज़र डालें तो वित्यवर्ष 2024 में हिंडेलको की बिक्री में 3.2% की साल दर साल गिरावट आई है और ये 2.1 लेक करोड रुपी रही साल के लिए शुद आय में 0.6% की मामूली वृद्धी हुई है और ये 10,100 करोड रुपे रही नए समझोते और भविष्य की योजना है देखें तो कमपनी ने अमेरिका बैटरी निर्माता चार्ज C4U के साथ लीथियम आयन बैटरी बनाने के लिए कोडेक बैटरी फॉइल और स्ट्रक्चरल कंपोनेंट की आपूरती के लिए एक समझोता ग्यापन पर अस्ताक्षर किये हैं समझोते के अनुसार हिंडल को 5 साल की अबदी के लिए C4U को 20 टन तक बैटरी ग्रेड अल्मूनियम फॉइल की आपूरती करेगा आगे बढ़ते हुए कंपनी भारत में डाउंस्ट्रीम विस्तार पर दिहान केंडरित कर रही है जिस से मुल्य भृती उत्पादों में योगदान बढ़ाने पर जोर दिया जा रहा है इस रननिती का उदेशे जो है ना प्रॉफिट बढ़ाना है और कंपनी को एलमूनियम की कीमतों में उतार चड़ाव से बचाना है इसके इलावा कंपनी को उमीद है कि कॉपर कारोबार में बढ़ती मातरा मजबूद मांग और भेतर TCRC मार्जन के कारण पॉजिटिव गती बनी रहेगी वेलुशन देखें तो हिंडालकों का स्टॉक जो है ना उसकी पी है 13.5 की प्राइस टो बुक है 1.3 का सारांश में देखें तो हिंडालकों एक मजबूद कंपनी है जो एलमूनियम और कॉपर के शेतर में एक प्रमुक खिलाडी है कंपनी भविश्य के विकास के लिए अच्छी तरह से त्यार है और नए अफसर और साजिदारी का लाब उठा रही है टेकनिकल चार्ट आपके सामने है, ट्रेंडिंग स्टॉक है, लीस्ट करेक्शन्स आती है मेरी तो यहां गिरावट पर खिदारी की राय है, बाय और फॉर्गेट वाला स्टॉक है, बाय करके कर आब बोल सकते हैं तो अच्छी रिटर्न यहां बन सकती है हमारे प्रोडक्स और सर्विसिस की ज्यादा जानकारी के लिए 999-6161-879 पर वाटसेप के माधियम से संपक करें अब मैं आपके साथ शेर कर रहा हूँ, थर्ड अंडर वैल्योट निफ्टी स्टॉक कंपनी का नाम है बजाज फानेंस, प्राइज आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं बजाज फानेंस को देखें तो एक लंबा सफर मजबूत प्रदर्शन रहा है इसका बजाज फानेंस को देखें तो 1987 में शुरू हुई बजाज फानेंस पहले एक वेकल फानेंस कंपनी थी और अब ये भारत की सबसे बड़ी सबसे विविद NBFC में से एक है बजाज फानेंस मुक्य रूप से लोन देने के वेफसाइब में लगी हुई है बजाज फानेंस के पास रेटेल, SME और कमर्शल कस्टमर्स के लिए एक विविद लेंडिंग पोर्टफोलियो है जिसकी शहरी और ग्रामीन भारत में इंपोर्टेंट प्रेजन्स है फानेंशल पर एक नज़र डालें तो एप्रेल, जून, ते माई में नॉन बैंकिंग फानेंस कंपनी बजाज फानेंस के कंसोलिडेटिट नेट प्रॉफिट में 14% की साल दर साल की विविदी हुई और ये 3,910 करोड रुपीज रही जो की नेट इंटरस्ट इंकम में मजबूत विदी के कारण हुआ है एनाइज में 25% की साल दर साल विदी हुई है और ये 8,360 करोड रुपे हो गई है जो पिछले साल की समान अबदी में 6,710 करोड रुपीज थी quarter one of financial year 25 में fund की लागत 7,94% थी जो जनवरी मार्च quarter में यानि की quarter four of financial year 24 से अधिक है जो उधार लेनी की उच लागत को दर्शाता है quarter one financial year 25 में NIM quarter four financial year 24 की तोलना में कम हो गया है जो की fund की बढ़ती हुई लागत और asset under management की सरंचना बदलाप के कारण हुआ है आगे का रस्ता देखें तो बजाज finance अपनी market share बराएं रखने और अपने website को समान विकास दर पर चलाने की कोशिश कर रहा है प्रतीस परदी बजार के बवजूद कमपनी का प्रावावी ढंग से अपनी पकड बनाए हुए Valuations देखें तो बजाज finance का P 27.1 का है Price to book 5.5 का है सालांच में देखें तो बजाज finance एक मजबूत कमपनी है जिसका प्रदर्शन अच्छा रहा है कमपनी भविश्य के विकास के लिए अच्छी तरह से त्यार है और चौनोतियों का सामना करने के लिए रेडी है बजाज finance का टेक्निकल चार्ट आपके सामने है और देखें तो September 2021 से अभी तक कोई रेटर्न नहीं आया Approximately 3 साल से कोई रेटर्न नहीं है एकदम sideways है बट positive चीज क्या लगती है नीचे में 6000-6300 एक strong support है और मुझे लगता है जल्दी अंडर परफॉर्मेंस और परफॉर्मेंस में बदल सकती है थोड़ा समय देना पड़ेगा दुबारा से रिपीट कर रहा हूं 6000 से लेकर 6300 strong base है मुझे लगता नहीं है इसकी नीचे जाएगा और मुझे लगता है यहां पर अगर समय दिया जा तॉप थ्री अंडर वेल्यू निफ्टी स्टॉक अपना फीडबैक कमेंट में पोस्ट कीजेगा और आप सब का धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए जैम आता दिए इंवेस्ट्में इन सेक्योर्टी स्मार्केट असब्टिक तो मार्केट रिस्क रीट अल्टे दोकेमेंट सेक्वली